डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं छठा चैप्टर जो है Sociology का परियोजना कार्य प्रोजेक्ट वर्क। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे है जरूर देख लेना। सब्जेक्टिव TERM 2 के लिए इसमें 19 प्रश्न दिए गए हैं, सेट 1 है ये, और यहाँ पर जो है सेट 2 है ये वाला, इसमें आपको 19 प्रश्न मिलेंगे सेट 2 में, और सभी के आंसर्स मैंने अपलोड कर दिए हैं, सभी आंसर्स आप देख सकते हो, चैप्टर वाइज सोल्यूशन दे दिए हैं। और यहाँ पर जो एक वीडियो अंतिम बचा हुआ है इधर साइड में आप देख रहे हैं, ये वीडियो जो है आपका ये, अ, एग्जाम स्कोर, इसमें आपको एम सी क्यू क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आपके सारे चैप्टर्स का निचोड़ है, तो इसको ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो आपके 40-40 मार्क्स के दोनों सेट जो है कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। छः क्वेश्चन, अ, छठा नंबर चैप्टर जो है परियोजना कार्य प्रोजेक्ट वर्क के क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं। प्रभावी, अ, प्र-, अ, सॉरी, प्रश्नावली द्वारा किन व्यक्तियों से सूचनाएं प्राप्त की जा सकती हैं। तो यहाँ पे आप प्रश्नावली द्वारा किस व्यक्तियों से सूचनाएं प्राप्त की जा सकती है, इसका आंसर यहाँ पे दिया गया है। परियोजना कार्य क्या है, इसका तात्पर्य आपको बताना है। अगला जो है परियोजना कार्यविधि के जन्मदाता कौन थे ये बताना है। परियोजना कार्य का कोई एक उद्देश्य बताना है। परियोजना कार्य के दो लाभ आपको बताने हैं। इसके बाद 3 अंकों के जो प्रश्न हैं इस चैप्टर से, परियोजना कार्य के उद्देश्य को बताना है आपको। तो उद्देश्य क्या-क्या हो सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। उद्देश्य 3 4 5 6 जो भी आप याद करना चाहें इतने याद कर सकते हैं। ये सारे के सारे उद्देश्य हैं इसके। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। परियोजना कार्य का अर्थ क्या है वो स्पष्ट करना है। तो परियोजना कार्य का अर्थ जो है तो जैक 2013 में, 15 में और 19 में पूछा जा चुका है। तो 3 बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, ये ध्यान रखना है आपको। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका परियोजना कार्य का अर्थ बता करके आप इसको समझा सकते हैं। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको भी हम डिस्कस, डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ये 5 नंबर का क्वेश्चन पूछेगा तो बड़ा लिखना होगा, इसलिए बड़ा छोटा हर तरीके का इसको याद कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आपका जो है 5 अंकों का प्रश्न जो है इसमें देख लेते हैं। 5 अंकों में है परियोजना कार्य के चरणों का जो है वर्णन करना है। तो इसमें कौन-कौन से चरण आ सकते हैं वो चरण आपको बताना है। तो यहाँ पे जो है विषय का चुनाव हो सकता है, अध्ययन के क्षेत्र का निर्धारण हो सकता है, इसके अलावा जो है आपका सूचनाओं का चुनाव हो सकता है। इसके अलावा अध्ययन की प्र-, प्रविधियों का निर्धारण, अवधारणाओं का स्पष्टीकरण, ये सारी चीज़ें स्पे-, स्टेप्स जो है इसमें शामिल होती है। तथ्यों का संकलन, इसके बाद में तथ्यों का वर्गीकरण और तथ्यों का विवेचन, ये सारी चीज़ें जो है इसमें आती हैं। और इसके बाद में समाजशास्त्र में परियोजना कार्य का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस बताना है आपको। Sociology में प्रोजेक्ट वर्क का क्या इंपॉर्टेंस है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं इसको आंसर को और लिख सकते हैं। इसके बाद में इसमें जो है पॉइंट वाइज भी दिया गया है, उपयोगिता क्या है, सामाजिक समस्याओं का व्यवहारिक ज्ञान, इस तरह से आप लिख सकते हैं। इसके अलावा जो है दूसरा पॉइंट में सामाजिक परिवर्तन की जानकारी है, ठीक है। इसी तरह से आपके जो क्वेश्चंस ये कंप्लीट हो जाएंगे और यही ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। सामाजिक नीतियों के निर्माण में सहायक होता है। तो ये था आपका पूरा सॉल्यूशन जो हमने देखा चैप्टर नंबर 6 का। इससे पहले 5 चैप्टर के सॉल्यूशंस सब्जेक्टिव के दे दिए गए हैं, ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस करा दिए गए हैं। प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, इसको टच करके आप सारे सॉल्यूशंस को देख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much, have a good day.